हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Aj Medicines में। मैं हूं आपका दोस्त अजीत। आज मैं आप लोगों को एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट मेडिसिन के बारे में बताऊंगा। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल देख ही लिया होगा, इसका नाम है oflox 200 mg tablet. Oflox 200 mg tablet को किन किन प्रॉब्लम्स में डॉक्टर रिकमेंड करते हैं, कैसे इसे लेना होता है, कितने दिन तक इसे लेना होगा और क्या इसके नुकसान देखने को मिलते हैं, ये सारी जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल जरूर कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं मेडिसिन से रिलेटेड तो वो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें ताकि आप कोई भी जानकारी मिस ना कर सको। Oflox 200 mg tablet एक एंटीबायोटिक मेडिसिन है जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से बैक्टीरिया के कारण होने वाले इन्फेक्शन के इलाज के लिए इसे यूज़ किया जाता है। यह एक स्ट्रिप की पैकिंग में आता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इस एक स्ट्रिप में 10 टैबलेट आती है और इस 10 टैबलेट का जो प्राइस है वो है सौ रुपये, यानी हंड्रेड रुपीज़ ओनली। कंपनी इसे बनाती है सिप्ला लिमिटेड और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है, इसमें होता है ofloxacin 200 mg। और ये जो दवा है आपको हर मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाती है। अब हम जानते हैं कि ये जो दवा है ये किन किन प्रॉब्लम्स में डॉक्टर आपको रिकमेंड कर सकते हैं। जिन लोगों के पेशाब के रास्ते में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाता है, पेशाब के रास्ते में जलन होता है, दर्द, खुजली, पेशाब रुक रुक के आता है, ऐसी कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। या फिर किसी को बहुत ज़्यादा फेफड़ों में इन्फेक्शन हो गया हो तो फेफड़ों के इन्फेक्शन के लिए इसे रिकमेंड किया जाता है। किसी को निमोनिया की प्रॉब्लम हो गई हो तो निमोनिया में भी इसे रिकमेंड किया जाता है। या फिर किसी को यौन संचारित रोग हो गया हो, यानी चाहे पुरुष हो चाहे महिला हो, उनके प्राइवेट पार्ट में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया हो, उस कंडीशन में इसे रिकमेंड किया जाता है। या फिर किसी को बुखार की प्रॉब्लम है तो बुखार में इसे रिकमेंड किया जाता है। या फिर किसी के गले में किसी प्रकार का इन्फेक्शन है, सूजन हो गया गले में, दर्द भी होता है गले में, तो ऐसी कंडीशन में भी इसे रिकमेंड किया जाता है। या फिर किसी के पेट में मरोड़ होती है, दस्त भी लग जाते हैं, तो ऐसी कंडीशन में भी कई बार डॉक्टर इसे रिकमेंड करते हैं। साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा, जिन लोगों के आँख, नाक या फिर कान में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया है तो उसे ठीक करने के लिए भी डॉक्टर इसे रिकमेंड करते हैं। इन सारी प्रॉब्लम्स में इसे रिकमेंड किया जाता है जिसमें इसके ज़बरदस्त बेनिफिट्स देखे जाते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस दवा को कब और कैसे लेना होता है। देखो, इसकी एक टैबलेट सुबह, एक टैबलेट शाम को खाना खाने के बाद देना होता है। और बच्चों को अगर आप देना चाहते हो इसे, तो जिन बच्चों की उम्र छः साल से तेरह साल के बीच है, उन बच्चों को आप ये आधी टैबलेट सुबह, आधी टैबलेट शाम को खाना खाने के बाद पानी के साथ दे सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस दवा को कितने दिन तक लेना होता है। तो इस दवा को तीन से पाँच दिन, पाँच से दस दिन तक चलाया जाता है। कई बार डॉक्टर इसके कोर्स को बढ़ा देते हैं, हो सकता है कि आपको बीस दिन भी खिला दे अगर दिक्कत होगी ज़्यादा तो। तो आपको इससे परेशान नहीं होना, जब तक डॉक्टर कहें आपको तब तक आप इसे इस्तेमाल करिए। अब हम जानते हैं कि इस दवा को लेने से क्या नुकसान देखने को मिल सकते हैं। जब आप इस दवा को लेते हो और लेने के बाद आपको बहुत ज़्यादा सिर में तेज़ दर्द होने लगे तो समझ लीजिए कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपको घबराहट होने लगे, बेचैनी होने लगे, तो ऐसी कंडीशन में भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा। या फिर आपको नींद बहुत ज़्यादा आए तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा। या फिर आपके शरीर पे चकते खुजली दाने होने लगे तो ऐसी कंडीशन में भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। इसके अलावा भी अगर आपको किसी प्रकार की दिक्कत देखने को मिले तो आप इस दवा को रोक दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से एक बार ज़रूर मिलें। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, नमस्कार।